सुप्रीम कोर्ट के एक और पूर्व जज पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगा है। जस्टिस गांगुली केस की तरह इस बार भी एक महिला लॉ इंटर्न ने ही ये आरोप लगाया है। ताजा घटना के बाद बीजेपी नेता सुषमा स्वराज समेत कई लोगों ने जांच की मांग की है।
जस्टिस गांगुली यौन शोषण का मामला अभी शांत भी नहीं हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट के एक और रिटायर्ड जज पर ऐसा ही आरोप लगा है। हैरानी की बात यह है कि यह आरोप भी एक महिला इंटर्न ने ही लगाया है। लॉ इंटर्न ने सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश पी सदाशिवम को लिखी चिट्ठी में सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज Swatantra Kumar पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है। लॉ इंटर्न का आरोप है कि 2011 में जब वो Swatantra Kumar के अंडर इंटर्न के रूप में काम कर रही थी, तब उसे यौन उत्पीड़न का शिकार होना पड़ा था। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज पर लगे आरोप के बाद बीजेपी नेता सुषमा स्वराज ने मामले की जांच कराने की मांग की है।
जांच होनी चाहिए और जांच के बाद न्याय होना चाहिए।
सीपीआईएमएल की नेता कविता कृष्णन का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट घटना को गंभीरता से ले। उधर additional solicitor general Indira Jaising का भी कहना है कि सुप्रीम कोर्ट मामले की जांच करे और उचित कार्रवाई करे। आपको बता दें कि जस्टिस गांगुली पर भी एक लॉ इंटर्न ने यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था, जिसके बाद उन्हें पश्चिम बंगाल के मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देना पड़ा था। aajtak ब्यूरो।